आज के इस वीडियो में डीएलएड चतुर्थ सेमेस्टर के अंग्रेजी प्रश्न पत्र, जो कि वर्ष 2020 में डीएलएड 2018 BATCH के चतुर्थ सेमेस्टर के समय दिनांक 12 नवंबर 2020 को पूछा गया था, उसका सॉल्यूशन देखने जा रहे हैं। अगर आप इसी वर्ष के चतुर्थ सेमेस्टर के अन्य सब्जेक्ट्स के पेपर का हल देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के कंप्लीट होने के बाद से इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करना ना भूलें। बहुविकल्पीय में पहला प्रश्न पूछा गया था, structural approach relates to. Structural approach में एक विशेष पैटर्न के बारे में पढ़ाया जाता है, जैसे कि जब हम लोग टेंस पढ़ते हैं तो पहले सब्जेक्ट आता है, फिर हेल्पिंग वर्ब, फिर मेन वर्ब और अंत में ऑब्जेक्ट आता है। इसी प्रकार से एक विशेष पैटर्न के माध्यम से अगर किसी लैंग्वेज की बात की जाए तो वो स्ट्रक्चरल अप्रोच की चर्चा होती है। यानी कि इसमें आप देखेंगे कि वर्ड के भी पैटर्न की बात होती है और सेंटेंस के भी पैटर्न की बात हो रही है। यानी कि पहले का option number three both one and two सही उत्तर होगा। स्ट्रक्चरल अप्रोच वर्ड पैटर्न और सेंटेंस पैटर्न दोनों से संबंधित है। पहले का ऑप्शन नंबर थ्री सही उत्तर है। दूसरा प्रश्न पूछा गया था, he has a great affection dash me. इसमें भरा जाएगा option number three for, he has a great affection for me. बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की तरफ, which primary skill are to be developed through grammar translation method. तो ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड में जो टारगेट लैंग्वेज होती थी, मान लीजिए जो अंग्रेजी सिखाना होता था, उसको हम लोग मदर टंग में ट्रांसलेट करके बच्चे को सिखाते थे। इससे नुकसान ये होता था कि उसको कम्युनिकेशन स्किल उतना डेवलप नहीं हो पाता था, क्योंकि जो चीज़ें अंग्रेजी में सिखानी चाहिए थी उसको हम लोग ट्रांसलेट कर दे रहे हैं हिंदी में, ठीक है। तो इसमें क्या होता था कि वो जो सुनने और बोलने की जो कला होती है, यानी कि जो कौशल होता है, वह बच्चे में विकास नहीं हो पाता है। और वो सिर्फ ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड जो था वह सिर्फ रीडिंग और राइटिंग पर ही फोकस करता था। तो तीसरे का उत्तर क्या हो जाएगा, reading and writing option number two, क्योंकि प्रश्न में आपसे यही पूछ रहा है कि ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड में कौन सा बेसिक स्किल डेवलप हो पाता था। चौथा प्रश्न है, direct method is also known as, यानी कि डायरेक्ट मेथड को और किस नाम से जाना जाता है। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, डायरेक्ट मेथड में जो टारगेट लैंग्वेज होता था उसी का इन्वायरमेंट क्लास में बना दिया जाता था। जैसे कि अगर बच्चे को अंग्रेजी सिखानी है तो अंग्रेजी में ही सभी को बात करने के लिए बाध्य किया जाएगा, ताकि वो चीज़ें जैसे मदर टंग होता है, जैसे बच्चे को हिंदी सिखाने की जरूरत नहीं पड़ती है क्योंकि वह बचपन से ही उसी माहौल में ढला होता है और मदर टंग होने की वजह से डेली के लाइफ में हिंदी यूज होने की वजह से वह हिंदी बोलना सीख जाता है। इसी कॉन्सेप्ट को यूज करके अंग्रेजी सिखाने की क्रिया को डायरेक्ट मेथड के नाम से जानते हैं और ये मेथड नेचुरल मेथड के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि चौथे का option number three natural method सही उत्तर होगा। पांचवा प्रश्न था, बिवेयर डैश डॉग्स। तो आप लोगों ने घरों पर लिखा हुआ देखे होंगे कि कुत्तों से सावधान, उसी को अंग्रेजी में कहते हैं बिवेयर ऑफ डॉग्स, यानी कि पांचवे का ऑप्शन नंबर थ्री ऑफ सही उत्तर हो जाएगा। छठा प्रश्न पूछा गया था, change the following into present perfect tense, और आपको सेंटेंस दिया गया है राम राइट्स अ लेटर। अगर इस सेंटेंस को देखा जाए तो वर्ब जो कि राइट है उसमें एस लगा हुआ है, ठीक है, जो कि प्रेजेंट इंडेफिनिट में लगता है, यानी कि Ram writes a letter present indefinite टेंस का एक वाक्य है जिसको आपको कन्वर्ट करना है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में हेल्पिंग वर्ब हैज या फिर हैव लगती है, उसके साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज किया जाता है। यानी कि सबसे पहले सब्जेक्ट हो जाएगा जो कि राम है, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब लगेगा हैज, क्योंकि राम सिंगुलर है और उसके अनुसार हैज लगेगा, ठीक है। उसके बाद वर्ब जो आपकी राइट थी उसकी third form write wrote written होता है, यानी कि Ram has written a letter सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है करेक्ट द फॉलोइंग सेंटेंस, और आपको वाक्य दिया गया है Mohan prefers coffee than milk. जब किसी चीज को प्राथमिकता दी जाती है किसी दूसरे वस्तु के ऊपर तो वहां पर देन की जगह टू का यूज किया जाता है। तो सही वाक्य हो जाएगा Mohan prefers coffee to milk हो जाएगा, ठीक है। Then को हटा करके आपको सिंपली टू यूज कर लेना है। आठवां प्रश्न था complete the following sentence using an appropriate conjunction, और वाक्य आपको दिया गया है Pawan is a handsome dash intelligent boy. तो सिंपली आपको एंड फिल कर देना था। सही उत्तर हो जाएगा Pawan is a handsome and intelligent boy. नौवां प्रश्न है which type of sentence march forward is imperative और एक्सक्लेमेटरी। देखिए आपसे पूछा जा रहा है कि मार्च फॉरवर्ड, जैसे कि जब कोई परेड होता है तो बोलते नहीं है कि आगे बढ़ो या फिर मार्च फॉरवर्ड, वो किस टाइप का सेंटेंस है। देखिए एक्सक्लेमेटरी तो हो नहीं सकता क्योंकि उसमें विस्मयादिबोधक चिन्ह जो होता है एक्सक्लेमेटरी का वो नहीं लगा हुआ है, ठीक है। तो ये जो मार्च फॉरवर्ड है वह इंपरेटिव सेंटेंस हो जाएगा। इंपरेटिव सेंटेंस में जब हम किसी को ऑर्डर देते हैं तो वो सभी बातें इसमें इंक्लूड की जाती हैं। तो मार्च फॉरवर्ड किस प्रकार का सेंटेंस है, तो इंपरेटिव सेंटेंस हो जाएगा। दसवां प्रश्न है change the following into complex sentence, और आपको वाक्य दिया गया है he is poor but honest. तो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में आप इस प्रकार से बना सकते हैं although he is poor comma he is honest. फिर से सेंटेंस रिपीट कर रहा हूं, although he is poor he is honest. ग्यारहवां प्रश्न था change the following into compound sentence, और आपको वाक्य दिया गया है besides being honest he is gentle. तो आप इसको इस प्रकार से बना सकते हैं he is not only honest but also gentle. ग्यारहवें का उत्तर हो जाएगा he is not only honest but also gentle. बात करेंगे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस की। बारहवां प्रश्न में इडियम्स एंड फ्रेजेस दिए गए हैं जिसका मीनिंग आपसे पूछा जा रहा है। पहला था to kill two birds with one stone, यानी कि एक पत्थर से दो चिड़ियों को मारना। सामान्य भाषा में हम लोग बोलते हैं कि एक तीर से दो निशाना लगाना, उसी के सेंस में आपको इसकी मीनिंग लिखनी थी, तो आप इसका अर्थ लिख सकते हैं achieving two goals with single action. और दूसरा इसे में पूछा गया था नो पेन नो गेन, इसका मीनिंग हम लोग लिख सकते हैं suffering is necessary in order to achieve something, यानी कि कुछ पाने के लिए सफर करना यानी कि कष्ट सहना जरूरी है।
बात करेंगे तेरहवें प्रश्न की, write one word for the following groups of word, यानी कि वाक्यांश के लिए एक शब्द आपको लिखना है। पहला था a diplomatic representative of one country in another, जैसे कि जब एक देश का रिप्रेजेंटेटिव दूसरे देश में जाता है तो उसको क्या कहा जाता है, तो इसको एम्बेसडर बोलते हैं, ठीक है। और इसी में दूसरा पूछा गया था one who believes in fate, तो इसका हो जाएगा फैटलिस्ट। बात करेंगे चौदहवें प्रश्न की, fill in the blanks by selecting appropriate conjunction from brackets. यहाँ पर ब्रैकेट में आपको कंजंक्शन दिए गए हैं जिसमें से एक आपको फिल करना है। पहला था I called him dash he did not answer. यहाँ पर देखिए पहला वाक्य का अर्थ ये हो रहा है कि मैंने उसे बुलाया और आगे उसका अर्थ ये निकल रहा है कि उसने जवाब नहीं दिया। यहाँ पर देखिए दोनों विरोधाभास है, इस वजह से आपको बट का यूज करना होगा, यानी कि आपका सेंटेंस बन जाएगा I called him but he did not answer, मतलब मैंने उसे बुलाया लेकिन उसने जवाब नहीं दिया। इसी में दूसरा पूछा गया था work hard dash you will be punished. पहले सेंटेंस का मतलब हुआ कि कठिन परिश्रम करो और आगे वाले का मतलब हुआ कि तुम दंडित किए जाओगे। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको और यूज करना होगा क्योंकि पूरा सेंटेंस का सेंस ये बनेगा कि कठिन परिश्रम करो नहीं तो, या फिर अन्यथा की कंडीशन में तुम दंडित किए जाओगे। तो दूसरे में और भरा जाएगा वर्क हार्ड और यू will be punished. पंद्रहवां प्रश्न पूछा गया था what are the main characteristics of grammar translation method, यानी कि ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड के क्या-क्या गुण थे इसके बारे में पूछा जा रहा है। पहली प्रॉपर्टी ये थी कि ओवर क्राउडेड क्लास के लिए सूटेबल होता था, क्योंकि जैसा कि आपको ज्ञात होगा ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड में टारगेट लैंग्वेज यानी अंग्रेजी को हम लोग हिंदी भाषा मदर टंग में ट्रांसलेट करके बच्चों को सिखाते हैं। तो अगर बहुत ज़्यादा क्राउडेड है क्लास तो भी वहाँ पर ये मेथड सूटेबल होता है। दूसरी प्रॉपर्टी आप लिख सकते हैं कि इसमें ग्रामर पर ज़्यादा फोकस किया जाता है। तीसरी प्रॉपर्टी आपके द्वारा लिखी जा सकती है कि इसमें प्रोनाउंसिएशन पर विशेष रूप से ध्यान नहीं दिया जाता, तो अगर कोई टीचर अच्छा प्रोनाउंस नहीं कर पा रहा टारगेट लैंग्वेज इंग्लिश को, तो भी वह बच्चों को आसानी से इस मेथड के माध्यम से अंग्रेजी भाषा का ज्ञान करा सकता है। और एक और प्रॉपर्टी आप लिख सकते हैं कि इस मेथड में रीडिंग और राइटिंग पर ज़्यादा फोकस दिया जाता था। बात करेंगे सोलहवें प्रश्न की, write a composition on COVID nineteen in about fifty words, यानी कि कोविड नाइन्टीन के बारे में पचास शब्दों में आप लोग को एक लेख लिखना है। यहाँ पर देखिए आप लोग आसानी से इसको लिख सकते थे कोविड नाइन्टीन के बारे में कि Covid means corona virus disease 2019 में जनरेट हुआ था, इसकी वजह से 19 यूज किया जाता है, ठीक है। और चाइना के वुहान शहर से ये ओरिजिनेटेड हुआ था, जो कि एक कम्युनिकेबल डिजीज है। इसके अलावा किस प्रकार से बचाव किया जा सकता है एक दूसरे से दूरी बना करके या फिर मास्क पहन करके, इस प्रकार से छोटे-छोटे सेंटेंस करके आप 50 शब्दों में इसके ऊपर कंपोजिशन लिख सकते हैं। सत्रहवां प्रश्न पूछा गया था what are the Chief merits of direct method. Direct method के मुख्य गुण क्या हैं इसके बारे में पूछा जा रहा है। देखिए, डायरेक्ट मेथड में क्या होता था कि जिस प्रकार से हम लोग ये जानते हैं कि बच्चे को मातृभाषा सिखानी नहीं पड़ती है, वो इन्वायरमेंट में एक दूसरे की भाषा को देख करके और उनसे कम्युनिकेट करके उस भाषा को बड़े आसानी से सीख लेता है। उसी प्रकार से डायरेक्ट मेथड में जिस टारगेट लैंग्वेज को बच्चे को सिखानी होती है वह इन्वायरमेंट उस बच्चे को दे दिया जाता है। जैसे कि अगर अंग्रेजी उसको सिखानी है तो आप लोग देखे होंगे कि आजकल प्लेवे में या फिर जो यूकेजी एलकेजी के स्कूल होते हैं वहाँ बचपन से ही अंग्रेजी का इन्वायरमेंट दिया जाता है, जिससे बच्चे आसानी से अंग्रेजी भाषा में बात करना सीख जाते हैं। तो डायरेक्ट मेथड मेथड में यही कॉन्सेप्ट लाया गया कि जिस लैंग्वेज को बच्चे को सिखाना है उसी का इन्वायरमेंट उसको दे दिया जाए। डायरेक्ट मेथड का मेन गुण ये था कि किसी भाषा को सीखने के लिए जो क्रम बनाया गया है एल एस आर डब्ल्यू, यानी कि सबसे पहले किसी भाषा को सुना जाता है, फिर उस भाषा में बोला जाता है, उसके बाद से उस भाषा की लिखित अभिव्यक्ति को पढ़ा जाता है और सबसे अंत में लिखने की क्रिया होती है। तो डायरेक्ट मेथड में इस क्रम को ध्यान रखा गया। दूसरा प्रॉपर्टी आप ये लिख सकते हैं कि चूंकि इन्वायरमेंट अभ्यर्थियों को प्रोवाइड कर दिया जाता है तो इसमें कम्युनिकेशन स्किल अच्छे से डेवलप हो पाता है। डायरेक्ट मेथड की तीसरी प्रॉपर्टी आप लिख सकते हैं कि इससे शब्दों का ज्ञान अभ्यर्थियों को ज़्यादा होता है, क्योंकि टारगेट लैंग्वेज में ही वो बात कर रहा है तो नए नए शब्दों को वो सीखते जाता है। इसके अलावा मेन प्रॉपर्टी ये भी लिख सकते हैं कि जिस प्रकार से ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड में अभ्यर्थी उसमें डायरेक्टली पार्टिसिपेट नहीं कर रहे थे, क्योंकि टीचर उनको मदर टंग लैंग्वेज में ट्रांसलेट करके उस भाषा को बता रहे थे, लेकिन डायरेक्ट मेथड में अभ्यर्थी खुद उसमें शामिल हो रहा है, खुद कम्युनिकेट कर रहा है, तो वह एक तरीके से उसमें एक्टिव रूप से पार्टिसिपेट कर रहा है। और आप प्रथम सेमेस्टर में भी पढ़े होंगे कि जब ज़्यादा इंद्रियां किसी चीज़ को सीखने के लिए एक्टिव होती हैं तो वह जो ज्ञान होता है, जो अधिगम होता है, वह स्थायी होता है। तो डायरेक्ट मेथड में जो भी चीज़ें सीखी जाती हैं वह पूरी तरीके से स्टेबल होता है अभ्यर्थियों के माइंड में। अठारहवां प्रश्न था, write an application to your principal requesting him for fee concession as you are very intelligent boy. तो आपको एक एप्लीकेशन लिखना है अपने प्रिंसिपल के पास कि आप एक इंटेलिजेंट बॉय हैं जिसकी वजह से आपके फ़ी में कंसेशन की आप उनसे रिक्वेस्ट करेंगे। तो ये बचपन से आप एप्लीकेशन लिखते आ रहे हैं तो इसमें आपको ज़्यादा समस्या नहीं होगी। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। साथ ही चतुर्थ सेमेस्टर के वर्ष 2020 के अन्य सब्जेक्ट्स के पेपर के कंप्लीट सोल्यूशन देखने के लिए इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।